नमस्कार दोस्तों, Tez khabar24 से मैं आरिफ खान। आज हम खड़े हैं जहां रीवा में यहां एक इको पार्क का निर्माण किया जा रहा है, जिसका काम बीते कई वर्षों से चल रहा है। हम आपको बताना चाहेंगे, यह एक पुल है जो बीते कुछ वर्षों पहले एक बार बन चुका है और पानी के एक थपेड़े से ही यह बह गया था। हालांकि इसे पुनः निर्माण किया जा रहा है। लोगों को यह, जनता को यह बताना जरूरी है कि यह इको पार्क आखिर क्यों बन रहा है। अभी तक यह इको पार्क लोगों के मनोरंजन का केंद्र बनने वाला था, ऐसा लोगों को अभी भी पता है। लेकिन हम आपको एक जानकारी देना चाहेंगे कि इस इको पार्क को एक बारात घर के रूप में भी बदला जा रहा है। अब यहाँ शादियाँ भी होंगी। अब सवाल यह उठता है कि ये जो पुल निर्माण किया जा रहा है, इस पर कई सवाल उठे हैं। अभी कल ही MIC की बैठक हुई थी, जिसमें महापौर अजय मिश्रा बाबा ने इस मामले को गंभीरता से लेते हुए MIC की बैठक में 7 दिवस का समय दिया है कि इस मामले की जांच की जाए कि आखिर इसकी स्वीकृति किसने दी है। यह एक बड़ा मामला है। उनका यह कहना है कि जो यहाँ निर्माण कार्य चल रहा है उसे नगर निगम में ज्ञात नहीं है, न नगर निगम को इस बात की जानकारी है।
इको पार्क जो कि ग्रीन ट्रिब्यूनल के निर्देश के अनुसार कोई भी भवन नदी से 50 मीटर की दूरी में ही बनेगा, तो इको पार्क में जो भवन बने हैं उस पे अभी तक क्या कार्रवाई नगर निगम के संबंधित जोन के लोगों ने की है, उनको 7 दिन का समय दे दिया गया है। 7 दिन के बाद MIC उनके खिलाफ, उनके विरुद्ध कार्रवाई करेगी अगर उन्होंने इको पार्क में कोई ऐसी कार्रवाई नहीं की, क्योंकि जो पुल बनाया गया है वो मापदंड के अनुसार नहीं बनाया गया। वो किस एजेंसी के द्वारा उसका पूर्णता प्रमाण पत्र प्राप्त है, कौन सी एजेंसी उसका निगरानी कर रही थी, किस एजेंसी ने उसकी ड्राइंग अप्रूव की है। क्या है कि इरिगेशन एक बहती हुई नदी के ऊपर पुल बनाना ये बहुत बड़ा खतरा है। हम तो इस चीज से भयभीत हैं कि कहीं गुजरात जैसा हादसा रीवा में ना हो जाए। तो हमने ये सुनिश्चित कर दिया है कि इसकी जवाबदारी कौन लेगा। हमारी नई आयुक्त आई हैं संस्कृत जैन जी, मैंने उनको बता दिया है कि आप ये सब बिंदुओं पर विशेष निगरानी रखें।
उस स्थान पर खड़े हैं जहां यह ऐतिहासिक टापू स्थित है। अब हालांकि इसका स्वरूप बदला जा चुका है। पहले यह एक जंगल की तरह दूर से दिखाई देता था। ये छोटी पुल है जहां से इस टापू का नज़ारा लोग हमेशा लिया करते थे, लेकिन अब इस टापू का स्वरूप पूरी तरह बदल चुका है। पेड़ पौधों को काट दिया गया है। अब यहाँ ना तो पेड़ हैं और ना ही वह कटाव रोकने वाले वृक्ष हैं, जिसके कारण यहाँ मिट्टी का कटाव रुका हुआ था और यह टापू अपने सही जगह पे स्थित था। अब विशेषज्ञों का यह भी मानना है कि पेड़ पौधों के काटने के कारण अब कटाव बहुत तेजी से होगा और आने वाले समय में हो सकता है यह टापू नष्ट हो जाए। तो फिर सवाल यह उठता है कि आखिर इस पर इतना इन्वेस्टमेंट क्यों किया जा रहा है। अभी तक लोगों को यह भ्रम था, रीवा की जनता को यह भ्रम था, अभी भी है कि यह टापू एक मनोरंजन पार्क के रूप में विकसित किया जा रहा है, लेकिन जहां तक जानकारी मिल रही है इसे एक बारात घर का भी स्वरूप दिया जा रहा है, जिसे हम मान सकते हैं एक बिजनेस स्वरूप इसका निर्माण चल रहा है। हालांकि नगर निगम को इस बात की जानकारी नहीं है और ना ही नगर निगम से स्वीकृति है, ऐसा महापौर अजय मिश्रा बाबा का कहना है, जो कल ही MIC की बैठक में कह चुके हैं। अब यदि कोई दुर्घटना होती है तो इसका जवाबदार कौन होगा? ये जो पुल है, यह पुल एक बार पत्तों की तरह, ताश के पत्तों की तरह धराशायी हो चुका है। दोबारा इसका निर्माण फिर किया गया है। इसकी मजबूती क्या है, इसकी गुणवत्ता क्या है, इस बात की जानकारी या तो कोई विशेषज्ञ दे सकता है, जिसका कहीं पता भी नहीं। रीवा में ग्रीन बेल्ट का एक नियम है कि नदी तट से 50 मीटर की दूरी तक कोई भी निर्माण नहीं होगा, लेकिन इको पार्क के निर्माण में इन सब नियमों को ताक पर रखा गया है। जैसा कि आप हमारे पीछे देख पा रहे हैं, नदी तट से लगे बाउंड्री से जोड़कर एक बहु मंजिला भवन का निर्माण किया गया है, जो इसी इको पार्क का एक हिस्सा है। यहाँ पानी जब भी आता है बारिश के समय में जल भराव की स्थिति निर्मित होती है। आम जनता के लिए अलग नियम और इको पार्क के लिए अलग नियम, यह दोहरी नीति लोगों के समझ से पड़े, क्योंकि अभी रिवर फ्रंट के कार्य में यहाँ से लेकर बिछिया तक 50 मीटर की दूरी में सभी बने घरों को धराशायी कर दिया गया है, चाहे वह पट्टे के हों, चाहे निजी हों, या फिर किसी ने अपने खून पसीने के कमाई से खरीदी हो। लेकिन इको पार्क के निर्माण में इस नियम को किनारे करते हुए अब आप देख पा रहे हैं पीछे एक मकान बनाया गया है, जहां लोग आकर ठहरेंगे, संभवतः हर मौसम में ठहरेंगे। अब यह भवन किस नियम के तहत बनाया गया, यह तो मातहत अधिकारी ही बता सकते हैं या फिर निर्माणकर्ता।